हेलो फ्रेंड्स, welcome back. आप लोग क्रिसमस की तैयारियों में लगे होंगे और आज क्रिसमस ईव है और ये क्लिप्स हमारी आ, कुछ दिन पहले की हैं जब हमने क्रिसमस ट्री लगाया था। और मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि ये क्रिसमस हमारे लिए बहुत स्पेशल है क्योंकि इस क्रिसमस में हमने कुछ डिफरेंट किया है। और वो क्या डिफरेंट है वो मैं बताती हूँ कि हमने एक फैमिली को अडॉप्ट किया था, हमारे ऑफिस में एक फैमिली को अडॉप्ट किया था जिसके लिए उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें मांगी थी कि they need a lot of stuff और उन्होंने एक लिस्ट प्रोवाइड की थी कि इफ़ एनीबडी कुछ उसमें से डोनेट करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। और हमने इस बार डिसाइड किया कि हम अपने क्रिसमस बजट का half of the amount we will spend in buying stuff for those little girls. तो हमने इस बार क्रिसमस में अपने ऊपर उतना ज़्यादा खर्चा नहीं किया है और हमने काफ़ी सारी चीज़ें उनको ख़रीद कर दी हैं। और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं अपनी बेटी को वो सब चीज़ें सिखा पा रही हूँ और वो प्रैक्टिकली देख रही है कि किस तरीके से हम लोगों की हेल्प कर सकते हैं। अगर हम हमें भगवान ने इतना काबिल बनाया है कि हम किसी की हेल्प कर सकें तो हमें डेफ़िनेटली उनकी हेल्प करनी चाहिए। और ये हमारा क्रिसमस ट्री जब हमारा पूरा रेडी हो गया तो बहुत सुंदर लग रहा था। और आज की रेसिपी जो मैं बताऊंगी वो है चॉकलेट Coconut macaroons. उसके लिए हमें chocolate chips, coconut, sweet and condense milk और थोड़ी सी टॉपिंग्स। और ये मेरी बेटी है जो आज मुझे असिस्ट कर रही हैं बनाने के लिए और ये हमें इंग्रेडिएंट्स बताएंगी। तो उसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए स्वीट, जो हमारा कंडेंस मिल्क होता है, स्वीट एंड कंडेंस मिल्क, और ये हमारी मिनी चॉकलेट चिप्स हैं। उसके साथ ही हमें चाहिए कोकोनट फ्लेक्स और ये हमने कुछ टॉपिंग्स ली है just to make it more kids friendly, तो बच्चों को बहुत अट्रैक्ट करते हैं इस तरह की टॉपिंग्स। और अब हम स्टार्ट करते हैं। तो हमारे जो लिटिल बेकर हैं वो अब हमें बताएंगी कि हम कैसे इसको बनाएंगे। उसके लिए हमने सारे हमारे जो कोकोनट फ्लेक्स हैं उनको एक बोल में निकाल लिया है। ध्यान रखें कि अगर आप स्वीट एंड कोकोनट फ्लेक्स को यूज़ कर रही हैं तो स्वीटनेस आप उस हिसाब से एडजस्ट करें, और अगर आप प्लेन कोकोनट फ्लेक्स यूज़ कर रही हैं तो स्वीटनेस आपको एक्स्ट्रा चाहिए चाहिए होगी। और अब हम इसमें कंडेंस मिल्क ऐड करेंगे लिटिल बाय लिटिल। तो हमने पहले थोड़ा सा उसमें कंडेंस मिल्क ऐड किया है और अब हम उसको अच्छे से स्पून से मिक्स करेंगे।
और ये मेरी लिटिल बेकर हैं जो वो अब इसको अच्छे से बेक बेक करना चाहती हैं तो उसके लिए उन्हें पहले इसे मिक्स करना होगा। और बहुत मेहनत कर रही हैं ये और उसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। और ये एक बहुत अच्छा और बहुत क्विक एक्टिविटी है जो आप अपने बच्चों के साथ कर सकते हैं, स्पेशली ऑन हॉलीडे टाइम। और या आपके बच्चे कभी वीकेंड में बोर हो रहे हैं तो you just have to grab few ingredients और आप कभी भी इसको बेक कर सकते हैं। अब हम इसमें चॉकलेट चिप्स जो हैं हमारे उनको ऐड कर देंगे। अगर आपको ज़्यादा चॉकलेट चिप्स पसंद है तो आप उसमें ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, it depends on your taste. और अब हम उसमें अच्छे से उसको मिक्स करके अगर हमें लगता है कि इसमें थोड़ा सा कंडेंस मिल्क और जा सकता है और हम उसकी स्वीटनेस को एडजस्ट कर सकते हैं तो अब हम उसमें थोड़ा सा कंडेंस मिल्क और डाल देंगे ताकि वो अच्छे से मिक्स हो जाए और हम उसको बेक करेंगे अब। तो ये हमारा मिक्सचर अच्छे से रेडी हो गया है। तो हम एक फॉयल लगा देंगे हमारी बेकिंग ट्रे में, एक फॉयल लगाकर उसमें हम अपने macaroons को छोटे-छोटे शेप्स में, बॉल शेप्स में सेट कर देंगे। तो ये इस तरीके से हम हाथ से या स्पून से, जैसे भी आपको कन्वीनियंट हो उस हिसाब से आप बेकिंग ट्रे में थोड़ा-थोड़ा लगाएं और जो भी शेप देना चाहें। अगर आपके पास जो कुकी कटर्स रहते हैं वो भी एक अच्छा ऑप्शन है कोई डिफरेंट शेप देने के लिए। और इस तरीके से हम छोटे-छोटे macaroons को शेप देते हुए चले जाएंगे और पूरी बेकिंग ट्रे में इस तरीके से धीरे-धीरे हमने सारे ये बना दिए हैं। अब इसमें एक ऑप्शनल स्टेप वो है कि अगर आप इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड करना चाहते हैं तो आप अपने ड्राई फ्रूट्स को स्लाइस करने के बाद वो भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने दो बैचेस बनाए थे, one with dry fruits, one for people who have allergies with nuts. तो जो उसको नहीं खाना है तो आप इस स्टेप को कम्प्लीटली इग्नोर कर सकते हैं। और अब हम इसको बेक करेंगे। अब हमारे macaroons बेक होने के लिए रेडी हैं। तो हम इनको बेक करने के लिए 300 डिग्रीज़ पर 15 टू 20 मिनट्स बेक करेंगे। और जस्ट कीप एन आई, क्योंकि हर ओवन डिफरेंट होता है और it depends on how you like it. Like मेरी बेटी को थोड़ा क्रंची पसंद है क्योंकि उसमें वो टॉफ़ी कैरमलाइज टेस्ट, जो टॉफ़ी टेस्ट आता है वो बहुत अच्छा होता है। और अब हम इसके ऊपर इसको टॉपिंग्स से डेकोरेट कर देंगे। आप कोई भी टॉपिंग्स यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये क्रिसमस टाइम है तो मैंने ये स्नोमैन टॉपिंग को चूज़ किया है और ये मेरी बेटी का फेवरेट है। और ये लगाने के बाद आपका macaroons रेडी है। आप इसको किसी ट्रे में एज अ गिफ्ट भी किसी के घर अगर आप जाते हैं हॉलीडे पार्टी के लिए तो आप किसी के लिए बेक करके एज अ गिफ्ट भी ले जा सकते हैं। और बच्चों के लिए बहुत अच्छा एक स्नैक भी है, बहुत हेल्दी है और हमें पता है कि इसमें हमने क्या डाला है, तो इसमें कुछ भी ऐसा इंग्रेडिएंट्स नहीं है जो आपको बच्चों को नहीं देना है। तो ये हमारी आज की परफेक्ट रेसिपी थी और इसी के साथ ही आज का वीडियो मैं एंड करती हूँ। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो, और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe to my channel. I will see you soon with another video. Bye.